अनियों और हनमान जी का खास सम्मद्रा तो इसके पिछे की क्या कहान है यह दोनों ही जो है घुर भाई किका तो जो बड़ा मंगा लाएगा वो काफी खास होना है कि चुनाओ कर रिजर्ड निकलेगा उसमें तो उसके लिए आप क्या सोच रहे हैं अनियों और हनमान जी का खास सम्मद्रा तो इसके पिछे की क्या कहान है यह दोनों ही जो है घुर भाई तो हलो दोस्तों नमस्कार जैश्री राम स्वागत आप लोग हमारे चैनल पर और आज हम एक नई वीडियो में लेके आए हैं जैसा है कि आप सब लोगों ने सुना होगा सर्व ग्रह दोस्मिन अश्रक अनमान जी के बारे में और बहुत से लोग उनकी पूचा भी करते हैं आये उनके पीछे का महत्व जानते हैं और क्या है रहस्त और कुछ मंत्र वगएरा और कुछ कहानियां यह सब पंडी से जाने का आप जादा समय नहीं लेते हैं पंडी जी बहुत बहुत स्वाग है था आपका हमारे चैनल पे पहले आप हमको अनमान जी वाइन फड़ी महमा बता दीजिए मैं पुजारी उमेज दुबे सी ठागुरद्वारा मंदिर कैपर गन्या है अनमान जी हमारे शे इसड हैं जो सभी के लिए करणा कर नहीं डैला है केवल इनका समन किया जैरे जैसे मों hammeronst करते हैं व्यक्ते हं क्या किरों हम अनकी आराधना करने सभी प्रकार के कश्च सभी प्रकार के दोस्ट, ग्रहृषांती, सपरी की अरिष्टिक दसाएं, महादसाएं, साड़े साती, यह सभी सान्थ हो जाते हैं, क्यों हम इनका हरदे से अश्मण करें, वो चाहे जो मंत्र हो, चाहे जो पाठ हो, पाठ करने प्रारम करने से पहले भगवान स्रीराम जी का दो चार बार उद्वोस करें उसके बाद इनका स्वन करें जैसे इसे हमारी बाधाये टलती जाएंगे पंडी जी चाहे जैसा ग्रह हो शनी राहु के तो हर ग्रह का ना विनाश करते हैं सब ग्रह के विनाशन के लिए इनकी आराधना होती है अच्छा बस के उलाधा से पकारने के जोगत है अच्छा अच्छा ये बताई कि जैसे आप कहते हैं सुनने में आता है कि हांशनी और हनमान जी का खास संबंद रहा है तो इसके पिछे की क्या कहानी ये ये दोनों ही जो ह सबसे अच्छे को मनुस्य बना देते हैं हर तरह से सारे दुर्गणों को दूर कर देते हैं जब इनकी साड़े साती या कोई दस्ता आती है तो आपके जितने ही विकार होते हैं जितने हैं कार होते हैं उनको सरी से नश्ट कर देते हैं पहले साड़े साती ही शुरुआत कि यह हो गया कि हम बहुत सक्षाली है अच्छा हम बहुत सक्षाली हमारे पास बहुत अखूर धन है हम जो चाहें उस हासिर कर सकते हैं तो पहल इनकी निगाहहिं के द़से देज़न से थोड़ा कम जोड़ कर थो जब दम से कम जोड़ हो जाता है तर फिस तरे से जब पांच साल निकल जाते ह account चलो आदमी नर्वस हो जाता है तो जैसा कि अभी बात चली हुई है शनी देव और हनुमान जी की तो आए जानते शनी देव और हनुमान जी की कहानी जो की रामयाण में बहुत इंट्रेस्टिंग फेज में आती है तो पंडी जी वो कहानी क्या है भगवान सेराम जी बंदाशो परांद जेव लंका पर चलाई के तस्तर पथम हनुमान जी को सीता जी की खोज में पता लगाने के लिए भेजा और यह गये इनको माता जी मिले माता जी के दर्शन हुए पुना सुधा मिटाने के लिए आग्यान लेकर माता जी से आग्यान लेकर के इन्होंने अपना फल खाना सुरू किया और सभावबस तोड़ना गिराना खाना करते रहे जब लंका में राजदरबार में ख़बर पहुंची तो वहां से मेखनाता है तो इनको बंदी बना ले ग अपने आपको सौफ दिया और वहां पहुंचे वहां पर जाकर इन्होंने लंका को भास्न किया तो जब जलाते थे तो एक जगह देखा कि सनी देव उल्टे लटके हो जाए अच्छा सनी देव को रामुने बंदी बना रखा थे सनी ने कहा कि हम आ गए हमारी दसा चलेगी तो परिशानों करें ठीए तुम बैठो आओ तो इनको जो है वहां पर टांग दिया जब सनी को देखा तो इनके गुरु भाई थे कि जगह दिख्छा लेते थे इन्होंने सनी उपर क्रपा की उनको बंधन से मुक्त किया उसी समय सनी ने इनको कहा कि आपकी जो भी आराधन अधिए इसलिए खायते हैं कि शनी वार कुह लिए हनुगा मैंजी कि आराधना के Bodisz करें हनुगोड करें हनुग का दियान करें जो हो सक picnic अपने से दूप दी पाज जो भी हो सके तो अधुशू कुस्छो सके तो हनुमान चांओ सा महले पती करिये लिकिन पाठ करने से पह तो अपने भगवान की भक्ति में लीन रहते हैं तो इसलिए उध्यान कभी नहीं दे पाते हैं जेट के मंगल चलने तो इसमें क्या खास हम लोग कर सकते हैं मान जी को प्रसंद करने करें तो जन्मानस के हितार्थ जन्हितरतकार हो रहा बहुत अच्छी बात है भूक को भोजन मिल जाता है प्यासों को पाणी सर्बत मिल जाता है मनो थ्रप्त होता है तो बहुत बड़ा एक तरह से का तो जो भी हो सके उसकी ज्चाहएं शेख सेशा करें और जिपन होग्व औपकी खास होना ब्यारा जिशन राजनी तलग चीज हो गई इधर इस्टा राधना अलग चीज हो गई लेकिन उस साथ तो रहे गई जन्मानस में उस साथ तो रहे गई तो देखें क्या होता है चलिए सस्पेंस जो है वो उस दिन खुल जाएगा तो ये था दोस्तो पंडी जी समनोगों जाना अन्मान जी के महिमा के बारे में बहुत बहुत शुक्रिया पंडी जी अपने भोमूल समय निकाला आपने अब मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में नमस्कार